तो दोस्त। मेरा नाम रहुल, स्वागत आपको टेक्निकल वार की यूटियूब चैनल पर दोस्तो अगर आपका वी वेक्स हीटर नहीं चल रहा है, तो इसे कैसे रिपेर करना है, इस वीडियों में बताने बाला हुए तो यहां पर इसेुट कर लेते हैं देखिए यहां पर इसे चेक करने के लिए मैंने एक्टंस है यह ले लिया है अब इसके में लगा देते हैं तो मैंने इहां पर लगा दि 연re me Automate करता हो तो यहां पर क्या यह जह हमारा वैकशीत रहाएं काम नहीं कर रहा है अ favor it करते हैं देखिए हाँ पर कोई लाइट नहीं चल रही और ना यह वर्क कर रहा है तो हम इसे कैसे चेक करना और कैसे रीपेर करना इसके बारे मुताने वाला हूं तो यहां कभी को और ज़्यादा है प्रॉब्लम क्या थी स्विछ खराब जाता है जिसके विसे यह हमारा वेक् क्रूऊ लगे हैं उसको फोल लेते हैं तो यहां पर एक कि दिखाई दे रहा तो इसको हम खोल देता देखिए आपर मैंनेगा टेश्टर की साइथ से खोल दिया और इसके अंदर फिर हम connection check करेंगे इसके अंदर क्या problem है तो इसके cover को निकाल दिया है नीची के cover को तो यहां पर देखते है इसमें वाइर आपको दिखाई दे रिये यहाँ पर element से connect है जैसे हम switch on करते है supply क्या है इस टर्मिन से होते हुए element में चले जाती है तो यहाँ पर हमें check करें कोई सभी wire इसमें से निकले ना हो यहाँ पर wire connect हो का फिर भी हमारे वेक्सेटर वर्क नहीं कर रहा है इसे check करने के लिए बीच वाले टर्मिनल और लास्ट वाले जिस पर रेड़ वायर कनेक्ट करने लगा तो हमें क्या करना है इसे ठीक करने के लिए या तो आप इसके switch को change कर सकते हैं और connection से वैसे कर देने या फिर आप इसका direct connection कर सकते हैं direct connection करने के लिए क्या करना है बीच वायर टर्मिनल को हमें एक दूछे से sort कर देना wire के थुरू तो देखिए आपर मैंने एक और wire का टूड़ा ले लिया है और हमें इसमें से wire निकाल लेना copper wire देखिए हंगे यहाँ पर जैसे कि मैंने बताया था जो बीक्ष टर्मिनल और लास्ट करना इसको हमें इस wire के द्वारा सोच करना और supply हमें element में मिल जाएगी जैसे कि पहली वाली वायर है वो यहाँ पर element से direct connect हो कि टर्मिल से और यहाँ पर क्या है main supply की दूसरी वायर जो तीसरी निंबर टर्मिल पर connect थी इस copper wire के द्वारा इस बीच वाय टर्मिल पर चली जाएगी जिससे कि element वो supply मिल जाएगी तो इस तरह आप भी अपने wax heater के switch को direct करके चला सकते हैं कोई problem नहीं होगी तो चलिए इसकी main supply को connect करके check करते हैं देखिए आपर जैसे मैंने on किया जो इसका switch है यहाँ पर on हो गया है और जो switch है direct है यहाँ पर on या off करते है इसमें फरक नहीं पड़ेगा on off करने के लिए यहाँ पर main supply को इसे off करना पड़ेगा तो देखिए यहाँ पर जो हमारा heater वो work करने लगा है इसका थोड़ी दिए और वीट करते हैं देखिए आपको यहाँ पर जो इसमें wax है वो इसमें पिगलता हो दिखाई दे रहा हुगा तो यहाँ पर जो इसकी heating है वो बढ़ने लगी है और यहाँ पर आपको wax पिगलता हो दिखाई दे रहा हुगा दोस्तो इस टाइप से आप भी अपने wax heater को घर में आसानी से repair कर सकते हैं अगर आपको फिर भी इसे repair करने प्रॉलम आ रही है या फिर इसके switch को connection को direct करने प्रॉलम आ रही है या switch को change करने प्रॉलम आ रही है तो आप comment करके पूछ सकते हैं दोस्तो अगर आप कोई वीडियो पसंद आई तो प्रीज इस वीडियो को like कर देना अगर आप में चैनल पर नए है तो प्रीज मेरे चैनल को subscribe कर देना इस bell icon को प्रेस कर देना जिससे मेरी आने वाली नई वीडियो को notification आपको सबसे पहले मिल सके मिलते हैं आपसे next वीडि